नमस्कार, आप सभी का स्वागत है चौथा स्तंभ न्यूज में। आज हम आपको महाराजगंज का जो प्रसिद्ध बोकड़ा देवी माँ का स्थान है उसके बारे में हम आपको दिखाएंगे और वहां पहुंचे हैं। इस मंदिर के बारे में हम बता दें आपको कि यह महराजगंज जिला मुख्यालय से लगभग 13 किलोमीटर दूर जो सोहगी बरवां जीव अभयारण्य है उसके अंदर आपको ढाई तीन किलोमीटर अंदर आएंगे, उसके बाद इस मंदिर पर आप पहुंचेंगे। यह मंदिर महराजगंज जिले में बहुत ही फेमस है और इस मंदिर की उत्पत्ति जो पहचान है वो 1932 में कहा जाता है कि 1932 में इस मंदिर का जो लोगों ने जानना जानना शुरू कर दिया। ये गर्भगृह है, आप देख सकते हैं कि कितना भव्य मंदिर है और साथ ही साथ यहाँ पर जो इसे भव्य बनाने का काम चूंकि लॉकडाउन था इस वजह से बंद भी पड़ा था, तो इसको जो रंग रोगन है इसका रंगाई पोताई किया जा रहा है। आपको हम जो मंदिर परिसर है उसको भी दिखाएंगे। विशेष बात यह है कि यह जंगल के अंदर है और यहाँ भारी भीड़ उमड़ती है और आपको हम दिखाएंगे, अपने कैमरामैन को बोलेंगे कि थोड़ा सा ये इधर भी दिखाएं, जहाँ हवन होता है उधर भी है और यहाँ तमाम लोग हैं। क्योंकि यह मंदिर जंगल के बीच में है तो यह कहीं ना कहीं जो प्रकृति प्रेमी हैं उनके लिए भी यह बड़ा ही खास है। यहाँ आने पर एक अलग ही आनंद की प्राप्ति होती है, अनुभूति होती है। बोकड़ा देवी स्थान है, उसके जो मुख्य पुजारी हैं श्री रामचरण त्यागी जी, हम उनसे मंदिर इतिहास के बारे में जानेंगे। बाबा जी, ये मंदिर को कब लोगों ने जानना शुरू किया?
ये मंदिर का इतिहास बहुत पुराना, सन 1932 में एक बुजुर्ग महात्मा आए जिनका नाम श्री श्री छांगुरदास महाराज है और उनके माध्यम से सेखू के पेड़ से जगदम्बा की उत्पत्ति हुई। तब से लोग का आना जाना शुरू हो गया। उनके बाद उनके शिष्य आए नागूदास बाबा, उनकी भी शरीर छूट गई। मंदिर का इतिहास बहुत पुराना है, आज भी लोगों की श्रद्धा का आस्था का केंद्र बना हुआ है। दूर दूर से लोग आते हैं, अपनी मन्नत को मानते हैं। मैया की सारी मुरादें पूरा करती है। मैया का मुख्य चढ़ावा नारियल है, चुंदरी है और जौनार भी चढ़ाते हैं। अपनी मन्नत मान करके घंटा भी चले जाते हैं। सारे लोगों की मुरादा पूरा करती है मैया। और जंगल बियाबान है, नेचुरल जगह है, एकांत का वास है, मैया निवास करती है। बहुत से भक्त दूर दूर से आते।
क्योंकि जंगल के बीच में मंदिर स्थित है तो जो श्रद्धालु आते हैं उनको कोई दिक्कत तो नहीं होती होगी जंगली जानवरों से, क्योंकि माँ का स्थान है तो।
बहुत लोगों से शेर से मुलाकात हुआ, लेकिन इस जंगल में शेर किसी भक्त पर अटैक नहीं किया, क्योंकि माँ की सवारी शेर ही होता है। माँ की आसीम कृपा रहती है, अपने भक्त के ऊपर नजर करके अपने मंदिर तक बुला लेती है।
साल में कितने बार यहाँ कुछ विशेष कार्यक्रम का आयोजन या समारोह का आयोजन किया जाता है?
दोनों नवरातन जो है आपका भारी भीड़ होती है और उससे भी काफ़ी भीड़ फर्स्ट जनवरी को होती है। लोग नए साल के उपलक्ष्य में यहाँ बहुत लोग आते हैं अपनी मन्नत मानने के लिए और पूजा चढ़ाने के लिए और श्रद्धा व्यक्त करने के लिए।
चूँकि यह जो वन्य जीव अभयारण्य है सोहगी बरवा उसके अंतर्गत आता है, तो कभी-कभी होता है कि जंगल में आप बिना परमिट के नहीं जा सकते, तो श्रद्धालुओं के लिए कुछ ऐसा भी है क्या कि अगर फोर व्हीलर या कुछ से आते हैं तो उनको कुछ टैक्स या कुछ रसीद देना पड़े?
फॉरेस्ट डिपार्टमेंट अपनी ड्यूटी गेट पर देती है और हर गाड़ियों से वो सौ दो सौ रुपया वसूल करके छोड़ देती है। जहाँ तक संभव होता वसूलते हैं, उसके बाद छोड़ देते हैं श्रद्धालुओं को वैसे भी।
आपका क्या नाम है?
मेरा नाम सोनू।
आप कहाँ से आए हैं?
मैं रानीपुर चौराहा।
जब मंदिर में हम माता से मांगते हैं कुछ तो पूरा हो जाता है, तो कैसा चढ़ावा चढ़ाया जाता है?
हाँ। चढ़ावा ये चढ़ाया जाता है जैसे कोई कह दिया मेरा ये काम होना चाहिए तो उसके लिए अपनी मन्नत मांगते हैं फला चीज़ देंगे या अपनी घंटा देंगे चाहे घंटी जो जो भी छोटा बड़ा देते हैं वो अपनी कह देते हैं उसके बाद यहाँ पे चढ़ावा चढ़ाते हैं। जो और इधर भी अपना जेवनार होता है खीर होता है और सभी चढ़ावा चढ़ाते हैं।
आपने माता जी से क्या मांगा था, आपका पूरा हुआ तो आप यहाँ आए?
मैं तो नहीं मांगा था लेकिन मेरे साथ जो आए हैं वो लोग भी मांगे थे उन लोग की मुरादें पूरी हुई है इसलिए आए हैं साथ में। मैं भी सोचता हूँ अगर मेरी भी कभी अगर मांग मांगूँगा तो मेरी भी पूरी होगा तो मैं भी चढ़ाऊँगा।
बिल्कुल बिल्कुल, अगर सच्चे मन से आप किसी भी माँ के दरबार में कोई भी मिन्नत मांगेंगे तो वो जरूर पूरा होगा।
हाँ।
कैमरामैन Chandrakant Maurya के साथ मैं Satish Chand Yadawa, Chautha Stambh, UttarPradesh.